जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे face value क्या होता है तो market value क्या होता है। जब भी आप Share Market में नए नए एंटर करते हैं तो आपको तीन तरह के वैल्यू हमेशा सुनने को मिलते होंगे, face value, book value और market value. Book value क्या होता है उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना के अपने प्ले लिस्ट के Share Market वाले फोल्डर में डाला हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। हालांकि मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ face value और market value क्या होता है तथा इनमें क्या अंतर होता है इसी के बारे में बात करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे एकदम शुरू से। किसी भी शेयर्स के तीन वैल्यू होते हैं, एक face value, दूसरा book value और तीसरा market value. Book value के ऊपर ऑलरेडी मैं एक स्पेशल वीडियो बना कर डाला हुआ है, आप देख लीजिएगा। इस वीडियो में सिर्फ face value और market value के बारे में समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं face value से। Face value क्या होता है? देखिए, face value किसी भी कंपनी का शुरुआती प्राइस होता है। जब कंपनी नई नई रजिस्टर होती है तो जिस प्राइस पर उसका शेयर इशू होता है उसको face value कहते हैं। अर्थात यह जो होता है इनिशियल प्राइस होता है किसी भी कंपनी का जो सर्टिफिकेट में रजिस्टर्ड होता है। जब नया नया कंपनी बनती है, कंपनी रजिस्टर्ड होती है, तो उस समय उस कंपनी के शेयर्स का जो प्राइस रखा जाता है उसे face value कहते हैं। और जो इनिशियल स्टेक होता है वो होता है इसके फाउंडर्स और प्रमोटर्स के पास, जिससे बाद में फाउंडर्स और प्रमोटर्स आईपीओ के जरिए बेच कर निकल जाते हैं। आप समझिए, मान लीजिए किसी कंपनी का आईपीओ आया, कंपनी Share Market में लिस्टेड हो गई, उसके मान लीजिए वो कंपनी एबीसी यह Share Market में लिस्टेड हो गई, इसका share price है सौ रुपया और face value है दस रुपया। एक बात आप ध्यान दीजिएगा, ज़्यादातर कंपनियों का जो face value होता है दस रुपया ही रखा जाता है, क्योंकि इससे अकाउंटिंग और कैलकुलेशन आसानी हो जाता है। यहाँ समझिए, share price मान लीजिए किसी कंपनी का है सौ रुपया और face value है दस रुपया। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि नब्बे रुपया प्रीमियम पर यह शेयर मिल रहा है, अर्थात लोग इस कंपनी के शेयर को नब्बे रुपया अधिक देने के लिए तैयार हैं। फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से लोगों को लगता होगा कंपनी ठीक है। हालांकि जब कंपनी Share Market में लिस्टेड हो जाती है तब face value मायने नहीं रखता। यहाँ book value देखा जाता है कि book value से कितना अधिक प्राइस पर कंपनी का शेयर मिल रहा है। Face value सिर्फ डिविडेंड देने के लिए काम आता है। जब भी कोई कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है, हंड्रेड परसेंट डिविडेंड देती है या ट्वेंटी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जितना पर भी कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है वो हमेशा face value पर डिक्लेयर करती है, ना कि share price पर। तो आप उम्मीद करता हूँ आप face value समझ गए होंगे। अब आइए market value के बारे में बात करते हैं कि market value क्या होता है। सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ market value की बात हो रही है, ना कि market capitalization की। Market capitalization एक अलग चीज़ है, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाकर डाला हुआ है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ बात सिर्फ market value की हो रही है। इसका मतलब होता है current trading price of a stock. किसी कंपनी के शेयर का वर्तमान में क्या प्राइस चल रहा है उसको market value कहते हैं। जैसे मान लीजिए यही कंपनी एबीसी कंपनी, इसका share price है सौ रुपया, तो इसका जो market value हो गया सौ रुपया। किसका? शेयर का। शेयर का market value सौ रुपया। अगर कोई पूछे कंपनी का market value क्या है तो उसी को कहते हैं market capitalization. जैसे मान लीजिए ट्राइडेंट का नाम आपने सुना होगा, ट्राइडेंट टेक्सटाइल सेक्टर की एक शानदार कंपनी है। आज के दिन का इसका share price है उनचास रुपया। तो इसका अगर कोई पूछेगा market value क्या है तो market value है उनचास रुपया। Market value का मतलब हुआ शेयर का प्राइस। लेकिन अगर कोई पूछे ट्राइडेंट का market value क्या है, इसका मतलब वो जानना चाहता है कि ट्राइडेंट का market capitalization कितना है। तो ट्राइडेंट का market capitalization निकालने के लिए, market capitalization निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है उसको अप्लाई करना पड़ेगा। आपने face value के बारे में समझ लिया, market value के बारे में समझ लिया। Market value होता है share price, जो, जो भी कंपनी का share price वर्तमान में बाजार में मिल रहा है उसको market value कहते हैं। थोड़ा सा मैं आपको हिंट देता हूँ market capitalization क्या होता है, आप समझेंगे।
market capitalization का मतलब होता है share price, जो share price अभी बाजार में एक, एक share का प्राइस चल रहा है, और total number of outstanding shares. Outstanding shares कहने का मतलब हुआ कि बाजार में कितने शेयर्स उस कंपनी के अभी पड़े हुए हैं। जब भी कोई कंपनी Share Market में लिस्टेड होती है तो उस समय करोड़ों शेयर्स उसके इशू होते हैं बाजार में, जिसे हम और आप जैसे लोग खरीदते हैं। तो यह हो गया आउटस्टैंडिंग शेयर्स। अब समझिए market capitalization निकाला कैसे जाता है, तो समझेंगे। इसका फॉर्मूला होता है share price गुना total number of outstanding shares. मान लीजिए किसी कंपनी का share price है सौ रुपया और उसका आउटस्टैंडिंग शेयर्स है एक करोड़। मान लीजिए कोई किसी कंपनी का बाजार में एक करोड़ share पड़ा हुआ है, तो उसका market capitalization निकालने के लिए जो share price है उसमें आउटस्टैंडिंग share से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि सौ गुना एक करोड़, इसका मतलब हो जाएगा सौ करोड़, अर्थात इस कंपनी का market capitalization हो जाएगा सौ करोड़। सौ करोड़ मतलब एक अरब रुपया इस कंपनी का market capitalization है। इसी तरह किसी भी कंपनी का आपको अगर market capitalization निकालना है तो उसका जो भी share price है उस share price में उसके जितने भी आउटस्टैंडिंग शेयर्स हैं उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसका market capitalization आराम से निकल जाएगा। तो आप समझ गए market value मतलब हो गया कंपनी का वर्तमान share price, और market capitalization अगर पूछे तो इसका मतलब होता है कंपनी का वैल्यू पूछ रहा है कोई भी व्यक्ति और आप उसको आराम से बता देंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको face value क्या होता है, market value क्या होता है और market capitalization क्या होता है, इसके बारे में आसानी से समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।